बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बन रहा है सिंध का मशहूर चना देगी पुलाव। तो जी हाँ जनाब, बहुत ही मज़ेदार सा चना देगी पुलाव की रेसिपी आप लोगों से शेयर करेंगे। रेसिपी स्टेप बाय स्टेप आप लोगों ने पूरी फॉलो करनी है। ये बहुत ही मज़ेदार सा चटपटा सा बनता है और बन के बहुत ही मज़ेदार सा तैयार होता है। तो रेसिपी आप लोग ज़रूर ट्राई किए करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले डालूंगी मैं कढ़ाई में, चूल्हा मैंने नहीं जलाया, कढ़ाई में सिर्फ पहले सामान डालेंगे, जिसके लिए ले लिए मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर थे मेरे पास, स्लाइस करके ये शामिल कर देंगे इसमें। ये देखें चले गए। साथ ही डेढ़ टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे। इसी के साथ मैं शामिल करूँगी दस से बारह हरी मिर्चें थी, मैंने मोटी मोटी सी कूट ली है, ये शामिल कर देंगे। ये देखें चलेगी। इसी के साथ मैं शामिल करूँगी आधा कप दही या डेढ़ सौ ग्राम के करीब आप दही अच्छी तरह फेंट के ये शामिल कर देंगे इसके अंदर। साथ ही वन टेबल स्पून इमली थी, थोड़े से गर्म पानी में भिगो दी थी, ये शामिल करेंगे। इसी के साथ वन टेबल स्पून नमक जाएगा, वन टेबल स्पून कुटी लाल मिर्च, वन टेबल स्पून इसमें जाएगा मोटा मोटा सा कुटा धनिया, हाफ टी स्पून जाएगी इसमें हल्दी। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह की दफ़ा मिक्स कर लेंगे, साथ ही चूल्हा जला दूंगी मैं और अच्छी तरह इसको भूनना शुरू करेंगे मसाले को। ये देखें ये हो गया। अब इसके साथ मैं शामिल करूँगी ऑयल है मेरे पास तकरीबन एक कप से थोड़ा सा कम है, तो ये सारा डाल दूँगी मैं इसके अंदर। ये चला गया। साथ ही शामिल करेंगे साबुत खड़ा गरम मसाला, जिसमें दो स्टिक दालचीनी, ते, तीन तेज़ पत्ते हैं मेरे पास, क्वार्टर टी स्पून जायफल, क्वार्टर टी स्पून जवतरी पिसी हुई, दो बादाम के फूल, दस से बारह काली मिर्च, तीन से चार छोटी इलायची, तीन से चार लौंग, वन टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा इसमें। ये सारी चीज़ें चली गई हैं और अच्छी तरह मसाले को भूनेंगे। वन टीस्पून मैंने इसमें चिकन पाउडर डाल दिया, वन टी टीस्पून इसमें गरम मसाला डाल दिया। चिकन पाउडर डालने से बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाता है, तो आपको अगर पसंद हो तो आप लाजमी डालें इसमें। ये देखें डालने के बाद अब अच्छी तरह इसको मसाले को भूनेंगे। चार से पाँच मिनट मैंने मसाले को पानी डाल डाल के थोड़ा थोड़ा भूना, तो ये देखें मसाला इस तरह का भुन गया, अच्छे से तेल ऊपर आ गया है। हाई फ्लेम पे मैं काम कर रही हूँ। अब इसमें मैं शामिल करूँगी तकरीबन दो कप के करीब उबले हुए चने हैं मेरे पास, ये सारे इसके अंदर शामिल कर देंगे। ये देखें चला गया और अच्छे से इसको भूनते रहेंगे मसाले को दो से तीन मिनट के लिए। तो ये देखें दो से तीन मिनट मैंने इसको अच्छी तरह भून लिया, थोड़ा थोड़ा पानी का छींटा लगा के। अब मैं इसमें शामिल करूँगी चार से पाँच मेरे पास साबुत छोटी वाली हरी मिर्चें, ये शामिल कर देंगे और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस की करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। ये देखिए माशाल्लाह अच्छे से मसाला भुन गया, तेल इसने छोड़ दिया। अब मैं इसमें डालूंगी तीन गिलास पानी। सात सौ पचास ग्राम मेरे पास चावल है, उसी हिसाब से तीन गिलास में इसमें पानी शामिल कर दूंगी और साइडों से अच्छी तरह मसाला साफ़ कर लेंगे ताकि जले ना। अच्छे से ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर दी सारी चीज़ें। अब मैं इसमें शामिल करूँगी हरा मसाला, एक मुट्ठी बारीक कटा हरा धनिया, दस से बारह पत्ते पुदीने के, एक लेमन इसके स्लाइस करके बीज निकाल के मैंने ये शामिल कर दिए। एक दफ़ा मिक्स किया इसको। अब मैं इसे ढक के रख दूँगी कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए ताकि अच्छे अच्छा सा बॉयल आ जाए इस पानी में। तो पाँच सात मिनट हो गए, चेक करते हैं आप इसको। ये देखिए माशाल्लाह से अच्छे से पानी पकना शुरू हो गया। चने तो पहले ही उबले हुए थे, बहुत अच्छा सा हमारा ये यखनी तैयार हो गई है। तो अब मैं इसमें शामिल करूँगी चावल, जो कि मेरे पास सात सौ पचास ग्राम थे, धो के अच्छी तरह मैंने भिगो के बीस मिनट पहले रख दिए थे। पानी निकाल के ये इसके अंदर शामिल कर देंगे। ये देखिए ये सारे चावल बॉल में से निकाल के इसमें डालेंगे और हल्के हाथ से एक दफ़ा चम्मच चला दूँगी मैं।
ये हो गया। अब इसी स्टेज पे आप नमक भी चेक कर सकते हैं, आपको नमक कम लगे तो आप शामिल कर सकते हैं। मुझे नमक थोड़ा सा कम लगा, मैंने वन टीस्पून नमक और डाल दिया है। डालने के बाद चम्मच से हल्के हाथ से एक दफ़ा मिक्स की सारी चीज़ों को। ये देखिए अच्छे से नमक मिक्स हो गया। अब मैं ढक के रखूँगी इसे मीडियम फ्लेम पे पाँच से छः मिनट के लिए। तो चलिए छः मिनट हो चुके हैं, चेक करते हैं अब। माशाल्लाह से बहुत ही मज़ेदार सी खुशबू आना शुरू हो गई है अभी से। तो चावल हमारे तकरीबन एटी परसेंट के करीब पक गए हैं, पानी सारा खुश्क हो गया। अब दम वाली स्टेजेस की आ चुकी है, हल्के हाथ से मिक्स करेंगे अच्छे से। ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत से चावल हमारे पकते जा रहे हैं। अब मैं इसमें शामिल करूँगी वन टीस्पून के करीब दो टेबल स्पून पानी था, वन पिंच के करीब मैंने जर्दे का रंग घोल के थोड़ा सा इसमें डाल दिया है। अब ढक के दम दूंगी कम से कम बारह से पंद्रह मिनट के लिए हल्की आंच पे। तो चलिए चेक करते हैं, पंद्रह मिनट हो चुके हैं। माशाल्लाह बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है, बहुत ही अच्छा सा हमारा देगी पुलाव, चना देगी पुलाव तैयार हो गया है। तो रेसिपी आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करनी है। रेसिपी पसंद आए दोस्तों में, फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे आपकी रेसिपी कैसे बनी। देखिए माशाल्लाह कितना खिला खिला सा और बहुत ही खुशबूदार सा हमारा चना पुलाव तैयार हुआ है। अब मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ। बहुत ही मसालेदार सा, मज़ेदार सा, चटपटा सा ये तैयार हुआ है। आप लोगों ने रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। ये देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा लग रहा है। तो कोई भी सवाल हो आप लाजमी पूछा करें। इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।